हेलो स्टुडेंट्स तो आज हम लिड़ करने जा रहे हैं चेप्टर नमबर फॉर्टीन हमाना लेशन है जो हेल्पिंग है हेल्पिंग अटता है साहता करने वाले हाथ कि वे और लिव इन साहती है हम सभी जाइटी में रहती है एंड हेल्प इच अदर इन इस टाइम आफ नीड हम जब जूर्थ पड़ती है जूर्थ के समय दुसरी की साहता करती है एक वी दू नौट है इच अदर यदि हमें दुसरी साहता नहीं करेंगे देर इस नो नीड सब्सक्राख में आफ थी करते हैं और फ commencement मैं तो लुग करते हैं गरते हैं वह लड़की Missu ने कहली स्कृल में चाहती है तो इसकी जो है वो सभी लड़के मिलकर्स की जो है help करते हैं तो आओ इस लेसल का हम स्टार्ट करते हैं रीमा लीव्ड इने विलेज रीमा एक काउं में रहती थी high in the mountain of लदा लदा की उच्छी पाड़ियों में with her parents and an under brother अपने माता पिता और अपने बड़े भाई के साथ हर father was shepherd जो उसके पिताजी थे हर father was a shepherd shepherd होता है गड़रिया उसके पिताजी एक गड़रिया थे they lived in tiny cottage वे एक थोटी जोपड़ी में रहते थे one morning एक सुबह रीमा वोस फेलिंग सेट रीमा उदास थी school had finally reopened after a long winter holiday यानि जो शद्धी की लंबी छुटियों के बाद में तो school है वो दोबारा सुरू हो गए थे रीमा's brother रीमा का भाई was getting ready to go to school with his friends रीमा का भाई अपने दोस्तों के साथ school जाने को त्यार हो गया था a path of lost stones led from the village to school जो school गाहों से जो school का जो रस्ता था उस पर क्या थे पत्थर पड़े वे थे अगे रीमा wanted to go to school रीमा भी स्कूल जाना चाहती थी but she sat in a wheelchair परन्तुब एक wheelchair बैटी थी she could not walk वो चल नहीं सकती थी her wheelchair उसकी wheelchair could not move on the stones उसकी जो wheelchair थी वो पत्थरों पर नहीं चल सकती थी the wheels would get stuck उसकी जो पत्थर है उसके निरे के है पर ये फच जाएंगे I wish I could go to school मेरी वीच है कि मैं भी स्कूल जाऊं अली her best friend अली उसका दोस्त came in आया he was dressed in school उसने स्कूल की ड्रेस पहन रखी थी he remar, I remar the holidays are over चुके हैं खत्म हो चुकी है I have to go to school today मैं आज स्कूल जा रहा हूँ you will have to wait to play with me आप में जो हैं मेरे साथ केलने का इज़र करो in the English शाम गो when I return जब मैं वापिस आँगा all right अली, अली ठीक है Rima's eyes were full of tears Rima के आंकों में आशु आगे hey Rima, hey Rima don't be bro but I will come back in a few hours मैं कुछ ही गंटों बाद वापिस आजाँगा I am not sad मैं अदास नहीं हूँ because you are going to school मैं इस बास से अदास नहीं हूँ कि आप school जा रहे हूँ you सीदु देखते हो I am different from all of you मैं आप सभी से अलग हूँ I cannot go, मैं चल नहीं सकती I cannot go to school, मैं school नहीं जा सकती I will never learn to read and write मैं तभी पढ़ना और लिखना नहीं सीख पाऊँगी No Rima, नहीं Rima, you are not different आप अलग नहीं हो, it is does not it does not, it does not matter ये कोई बात नहीं है that you cannot go कि आप चल नहीं सकते I will reach, I will teach you how to read and write and learn मैं आपको चिकाऊँगा कि आपको कैसे पढ़ना लिखना है I know मैं जानता हूँ, you can help me आप मेरी साइता कर सकते हो but I want to go to school मैं भी स्कूल जाना चाहती हूँ then come along तभ मेरे साथ आओ, I cannot do that मैं इसा नहीं कर सकती, my wheelchair will not come move on road covered with stones, जो मेरी wheelchair है, वो पथरे लास्तों पर नहीं चल सकती, you are right रीमा, रीमा आप ठी कहती हो but don't worry, जिनता मत करो I will find way, मैं कोई नहीं को रिष्टा ढूंटता हूँ Ali was getting late Ali late हो रहा था so he waved रीमा and ran up the path इसलिए जो है, उसने इनक वहाद लागर bye-bye कहा उपने रिष्टे चल पड़ा during the lunch break he topped his friends उसने फिर दोस्तों से बात की what can we do so that रीमा comes to school too हम ऐसा क्या कर सकते हैं कि रीमा भी school जा सकती है all of them thought hard सबीर ने बड़ी, गेराईशे जोचा at last, आकिर में Ali reached and said Ali, Ali last friend said Ali हसावर कहा oh, it is so simple, बहुत simple है let's meet in the evening, आव शाम को मिलते हैं हम सभी that evening, उस शाम Ali took his friends to path उस शाम, Ali अपने दोस्तों को जरस्ते पे ले गया we have to clear the stones from the path हमें जो है रस्ते से सारे पत्र रठाने पड़ेंगे under the stones, stones कि जिदा raw बोच सर्फे समूथ, जो पत्रों के नीचे हम जो है बड़ी असानी सी रिमा की जो बीज़े उसको दखेलते भी उसके रस्ते ले जाएंगे you are right, आप ठीक कहते हूँ at once, जरसे they started clearing the path उन्होंने जरसे जो है रस्ता साफ करना शुरू कर दिया they gathered stones in basket उनसे भी ने पत्रों को एक basket में खठा किया and dumped into them in a hillside और dumped होता फेंका उन्होंने उन्हें पत्र वाड़ी साइड में क्या क्या पत्र जो पाड़ी थी उससाइड में पत्रों को फेंक दिया from the next day अगले दिन रिमा's father and mother and brother father mother and brother joined them अगले दिन क्या है रिमा के पापा ममी और उसके भाई ने भी उनका साथ दिया gradually gradually थी दीरे दीरे सी था other villagers दूसरे villagers also joined them उनके साथ सामिल हो गए they they all wanted to help रिमा's to school वो सभी जोह रिमा की साइड़ा करना चाती थी क्यों स्कूल जाए Ali had shown them after seven days साथ दिनों के बदा पहुत होज क्लियर पेस्ता प्रिकुल साफ हो गया था next day अगले दिन जीमा वो कप early अगले दिन जीमा वो जल्दी उठी she wore a new dress उसने नहीं बर्दी पहनी and tried red and tied red ribbons in her hair अपने जो हैं hair है बालों उसमें red color की ribbon डाली her mother gave her son out for his पुरितिया खिच्डी उसकी मुआने उसे गर्मा गर्म खिच्डी भी दी उसके बदागे देखो Ali and his friends post जीमा विल्दी अगले अब समूथ तो पाथ स्कूल स्कूल करेशते जो स्कूल का जबरस्ता जारता वो उस रास्ते बज़ए स्कूल की टीचर थी वो भी गर्म करने के लिए यू आर दा बैस्ट फ्रेंड इन दा फूल वर्ड आप संसार के सबसे अच्छे दोस्त हो स्टुडेंट्स यह दो थे आपका आपका लेसन हेल्पिंग हैं अब आओ इसके बारे में आगे वड़ में देख लेते हैं इसके बड़ में नहीं उसको देखो फिस्ट है सेफट का मज़न होता है गडरिया क्या होता है गडरिया पाथ मिन से रास्ता एफ्यू कुछ एक रोप में चटान और समूथ में होता है समतर इसके बाद आगे गैदर गैदर माने इकठा करना और डंप्ड में फैंका इसके बड़ प्रेक्ट ऑप्संस वर्ट काइंड ओफ लैंड इस दियर लदा किस तरह की लैंड थी वो क्या थी एली लैंड थी वर्ट वोद रीमा स्फादर इमा के पापा क्या करते थे सेफट से गड़ रही थी थी दपाग टू स्कूल वोग जो स्कूल का रस्ताव किसे स्टोरी एज दे हैपन अली डिसाइडी टू हैल्प रीमा सबसे पहले यह संटेंस आएगा उसके बाद में सेकिंड संटेंस अली एंड इस फ्रेंड डिसाइडी टू रिमोव दा स्टॉंस उसके बाद उनी जब पत्र रटाने की होज़ना मनाई और तीसरा ही आएगा विल पॉर्ट यहां जीनिए फार्ष ट्रेकेंड फॉर्थ है थर्ड उसके बाद आगे इसके कोस्ताना सब्सक्राइब लेग लेए हम कोस्ताना सब्सक्राइब कि वॉइव वाज रीमा सैट वैन डश्कूल री उपन आप्टर ब्रेक जब बिंटर ब्रेक वा था तो उसके सब्सक्राइब कि कि वाइड अली डिसाइड टू है रीमा तो गो टू स्कूल उन्होंने अली ने रीमा की हलप करने की बात को सुची बिकॉस क्योंकि रीमा फेलिंग अर्शेल्फ डिफ्रेंट फ्रॉम अधर्स जिन्या जो है स्वेम को दूसरों से अलग मांती थी सी नहीं सीख सकती थी उसने ये बात सोची थी उसके बाद थाड़ गोशन आगे है हूँ हूँ हाँ हूँ थाड़ देखें हूँ है इन रीमोविंग दा स्टॉन्स प्रॉम पाथ जो रस्ते में पड़े बत रहते हैं उनको अटाने के लिकिस ने अल्प की तो रीमा मदर फादर एंड विलेजर्स ने हाव डिटे अली प्रॉप देट टू बी तो बी रीमा बेस्ट प्रेंड कैसे उसने प्रॉप गया था अली हैलप टू प्लियर दा पाथ फूल अप स्टॉर्ण जो पुरा रस्ता बज़ोपत्र बुरा दोस्ते हैं सभी को साफ किया और दे स्कूल स्कूल के सो देट रीमा पूट गो टू स्कूल ताकी रीमा जो स्कूल है जासके तो स्टॉर्ण ये तो थास का लेसन बाकी नेक्ट सेस्ट के बड़े हम कल डिस्कूस करेंगे थैंक यू